राश्टरसन तुक्रजी माराज नापुर विद्धपीट के गेर जमिदार काम का फिर से एक नमूना सामने आया है एसबार SFS कॉलेज के सेकेंड यर के सेमिस्टर के छात्रों के पेपर के बाद हॉल टिकेट देने की बाद सामने आई है इसे कई छात्र है जिनका नुकसान हुआ है आज इन छात्रों को नियाय मिले इसलिए आज नापुर शहर कॉंग्रेस कमेटी अलप संख्यक विभाग के अद्यक्ष वसीम खान ने छात्रों के साथ मिलकर आंदोलन किया वसीम खाम ने कहा कि वर्ट शात्रों का नुकसान नहीं होने देगे वह बच्चों का लास एक्सजाम था तो हमारे साहत्य हमारे पास पूरे से बच्चे और लोग हमारा साथ के जितने भी कारे करता थे वह एसे वैसके डीन से प्रिंसिपल से मिले उनको बोले कि यह कैसे हुआ और क्या हुआ तो महां के डीन ने खुद हमको लेटर दिया उननें कि इसमें हमारा फॉल्ट नहीं है इसमें युनिवर्सिटी का फॉल्ट है कि उनने लेट अपलोट किये जिससे बच्चों को 21st of February को आइकार मिला हॉल्ट टिकेट जो की 13 फेब के पहले मिलना था आज हमने निवेदन यहाप पे पूरे स्टूडेंट्स और जितने भी हमारे यूद कोंग्रेस नागपूर कोंग्रेस अलसंकेक सब के साथ मिलकर पूरे स्टूडेंट्स को जमा किया और वीसी चोदरी सर को कुल पर नियम हैस पर रूल जो होता है या तो इन अहुज एक्जाम होंगे या बच्चों के अभी एक्जाम होंगे तुरंद और बच्चों को वापस से एक्जाम देने मिलेगा हमारे संपर्क में 11 चात्र है और टोटल 24 चात्र है जिसमें हमने निवेदन में हरेक का नाम डाला है और एक सब्जेक जो जो सब्जेक उनका बैक लग रहा है जो छुटा है वो भी डिस्क्रिप्शन हमने पूरा दाल दिया है तो सर ने उसका देखा है और सर ने बोला तुरंद इस पर हम लोग अभी आज के आज में इस पर हम लोग डिसिजन लेंगे NBCN News के लिए राजकुमार मोड के साथ शितिजाद देशमुकी रिपोर्ट